ये 10 खोटे करम करेंगे तो जल्द हो जाएंगे बर्बाद तभी ऐसा होता है कि कोई व्यक्ति रातुराग बर्बाद हो जाता है तो कोई धीरे धीरे बर्बाद होता जाता है। हालांकि जो लोग रातो रात बरबाद हो जाते हैं उसके पीछे का सत्य जानेंगे तो समझ में आयेगा कि उन्होंने पहले कुछ ऐसे कर्म किये थे जिसके चलते अचानक उन पर मुसिबतों का पहार तूट पड़ा। कर्म हमारा बीज है, जो बोएंगे, वही देर सवेर बुरे कर्मों को आम भाशा में खोटे कर्म कहते हैं, हम अपनी जिंदगी में जाने अंजाने ऐसा काम करने रहते हैं जिसके दुषपरिनाम बाद में निकलते हैं या कभी भी अचानक से सामने आ जाते हैं, तो आओ जानते हैं कि ऐसा कौन से कार्य हैं जिसके चलते आपको बाद में पच्चताने का मौक भी नहीं मिलता है। बाद में पच्चताने का मौक भी नहीं मिलता है। देर तक जागना आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है। लेकिन इससे भी जरूरी कुछ है। तूटे हुई पलंग पर सोने, पैर पर पैर रख कर सोने या दक्षिन दिशा में पैर करकी सोने से आपकी उम्री नहीं आपके भविश्य पर भी दुश्प्रभाग परता है। इसके अलावा ना पैर धो इस तर पर जाना और देर राख तक जगना उम्र को घटाता है। सूर्योदे और सूर्यास्त की समय सोना शरीर को रोगी बनाता है और उम्र को कम करता है। इसी तरह भारतिय वास्तुशास्त के अनुसार द्वार के सामने पाउं करके भी नहीं सोना चाहिए। यदी बालों पर तेल लगाने के बाद वही हाथ हमारे किसी भी अन्यशारीरे कांग को छूले तो ऐसे में हमारी उम्र कम हो जाती है। वस्त्र, अक्सर लोग रात में अपने वस्त्र धूकर बाहर सूखने के लिए डाल देने हैं जो की वास्तु के नियमों के विरूप्ध है। इससे व्यक्ति को रोग तो उत्पन होते ही हैं दूसरी और सूबल सूखने वाले कपड़े पहनने से उसे अचानक विपत्ती का सामना भी करना पड़ सकता है। हालां कि इसमें से पहली बात को तो माना ही जा सकता है। दूसरी और जो दूसरों से वस्त्रमान कर पहनता है। दूसरों से अन्नमान कर खाता है और हर कहीं का जल बगैर जाचे ग्रहं करता रहता है उसकी उम्र घरती जाती है। शौचादी, मूत्र, शौच, छीक, पाद और बगासी को रोकना घा तक है कुले में या खड़े होकर पेशाप करते हैं तो ये तरीका आपकी उम्र कम करने के लिए भी जिम्मिदार है यदि आप घास के धेर पर या फिर कनकाद पर बैठते हैं तो आपकी मृत्यू नजदीक मानी जाती है श्रोच का स्थान और श्रोच करने की दिशा भी नियुक्त है उसी का पालन करें इसके अलावा जो व्यक्ति नाखून चबाता है या फिर स्वयम को दूशित रखता है स्वयम की सफाई का ध्यान नहीं रखता ऐसे व्यक्ति की उम्र कम होती चली जाती है हाला कि उपरोक्त से भी खराब बात यह है कि अधियाप नदी के किनारे, पूल के उपक, खेट की मेर पर, किसी सिदस्थान या पाल्या महराज के पास मूतरादी का त्याग करते हैं तो आप भारी मुसिबत में पर सकते हैं संभोगादी, अति संभोग करना, न के समय ही समागम करना या मंगलवार को सामगम करने से व्यक्ति की उम्र तो घती ही है साथ ही उसे गंबीर रोग भी उत्पन हो सकेत हैं मनगलवार को संभोग करने से उसको अपने जीवन में अचानक किसी शोख का सामना करना पर सकता है कहते हैं अत्यنت, भोगी, विलासी और कामवासना में ही लिप्त रहने वाला व्यक्ती धीरे-धीरे मौत के मूँ में स्वत ही चला जाता है बहुत से लोग सम्भोग करने के अलावा इसी तरह की बाते करते, फिल्म देखते या कलपनाएं करते रहते हैं यह उनके उम्रों और सेहत के लिए तो खतरनाक होता ही है साथ ही इस तरह की सोच की आदत बना लेने से वे कभी भी किसी भी प्रकार की मुसिबत में फंद सकते हैं ऐसी गंदी सोच के दुश्परिनाम ही जेलने होते हैं अंगुली या गर्दन चतकाना कई लोगों की आदत होती है कि वे अपनी अंगुलीया या गर्दन की हटी को चतकाते रहते हैं इस खोडले लक्षन कहते हैं इससे जहां उम्र कम होती है वही इससे दरिद्रता बढ़ती जाती है वास्तफ में कुछ लोग हर थोड़ी देर बाद जोर-जोर से अपनी अंगुलीया चतकाते रहते हैं वास्तफ में लंबे समय तक अंगुलीया चतकाने से आपको बुखार जोड़ों में दर्ध जैसी बीमारी हो सकती है बुरापे में अंगुलिया हिलने लगती है अर्थात उनकी किसी भी छीज को पकड़ने की शक्ती का पतन हो जाता है हड़ी बजाना, इसे हड़ी तोड़ना, चतकाना या कतकाना भी कहते है अक्सर लोग अपनी अंगुलियों की हड़ीयों को चतकाते हैं जिसे खोड़ने लक्षन कहते हैं माना जाता है कि ऐसा करने वाले के हाथों से लक्षमी चली जाती है अब लक्ष्मी जाती है या नहीं ये तो नहीं मालूम लेकिन कई लोगों को अपने शरीर के हर जगल की हंटी चत्काने की आदत होती है जिसके चलते एक दिन सभी जॉइंट हीले पर जाते हैं और बुडापे में उसकी शक्ती कम हो जाती है फिर हाथों की अंबुलियों से चाय का कप पकड़ने पर वह हिलेगा नशा करना, किसी भी प्रकार का नशा करने से सुक, समृद्धी और सेहत सभी एक समय बाद नश्ट हो जाती है आप कितने ही धनवान हो लेकिन यदि आप लगातर नशा कर रहे हैं तो निश्टित ही इससे आपके कुल परिवार का बिखराव होता जाएगा आपकी प्रतिष्ठा धूमिल हो जाएगी ऐसा कई उदाहरन आपको मिल जाएंगे जिनके पास सब कुछ था लेकिन वे बर्बाद हो गए कई लोगों को देखा गया है कि मोकिजो के पर जंगल में या खुले आकाश के नीचे कही भी सूनसान इलाके में वे शराब पीने के लिए इकत्थी होते हैं उनकी ये आदत कभी भी भारी पर सकती है इसके जब दुश परिनाम निकलते हैं तब समझ में आती है जियोतिश अनुसार ऐसे स्थानों पर भोजनाधी करने से राहू और केतु का प्रकोक बढ़ जाता है तो वास्तु के अनुसार बर्कत चली जाती है लेकिन एक मान्यता अनुसार भूत प्रेट सक्रिय होकर आपके जीवन में तूफान खड़ा कर देते हैं होली, रंगमंच में आदी कुछ त्योहारों पर लोग शराब पीते हैं ये भी देखा गया है कि नवरात्री और देपावली के पवित्र दिनों भी लोग अब पीने लगे हैं जो कि पापकर्म के समान ही है पीने के लिए आपके पास और भी दिन हो सकते हैं लेकिन पर्फ, तयोहार और व्रतों के दिन पीने के परिनाम भी भुगतने हूते हैं तांत्रिक या वामकर्म मानस में लिखा है कि यह सभी कोलमार्गी, तांत्रिक, अघोर, बाबा आदी है जो धर्म विरूद्ध हैं। कौल या वाम का अर्थ ये कि जो व्यक्ति पूरी दुनिया से उल्टा चले। जो संसार की हर बात के पीछे नकारात्मक तक होजले और जो नियमों, परंप्राओं और लोक या वहार का गोर विरूदी हो, वह वाम मार्गी है। ऐसा काम करने वाले लोग समाज को दूशिती करते हैं। ये लोग उस मुर्दे की समान हैं जिसके संपर्थ में आने पर कोई भी मुर्दा बन जाता है। वाम पंथ देश, समाज और धर्म के लिए घा तक है। सीटी बजाने का मतलब संकट को बुलाना, ऐसा कहते हैं कि घर में या रात में सीटी नहीं बजाना चाहिए। इससे एक और जहां धन की हानी होती हैं वहीं आप किसी अंजान संकट को भी बुलावा देने हैं। ये भी माना जाता है कि रात में सीटी बजाने से बुरी आत्माय सक्रिय हो जाती हैं। हाला कि यह धारना जापान से भारत में प्रचलित हो गई है। भारत में रात में सीटी बजाना अशुभेवं सांप को बुलाने वाला माना जाता है। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि सीटी बजाने से भेरो और शनिदेव रुष्ट हो जाते हैं। अब इसमें कितनी सत्यता है ये तो हम नहीं जानते। अगर आपको यह विडियो अच्छा लगा, तो विडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।